सिक्षक साथियो नमशकार इस वीडियो में हम बात करेंगे कि PM3 इसकूल के लिए आप अपने इसकूल की जानकारी PM3 पोर्टल पर किस प्रकार से फिलब कर सकते हैं इसकी पूरी प्रक्रिया की जानकारी सरल शब्दों में आपके बिच रखने का प्रयास कर रहा हूं उमिद करता हूँ कि हमारे उज्वन लक्षट 250 यूटूब चैनल के अन्ने वीडियो की तरह ये वीडियो भी आपके लिए काफी हेलपफुल सिंत होगा इस वीडियो में आगे बढ़ें इससे पहले आप सभी से विशेश रुप से विनम्र निवेदन हैं कि आप सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजे क्योंकि आपके द्वारा किया गया लाइक हमारे चैनल को सपोर्ट देता है और आने वाले समय में इसी प्रकार से बेहतरे वीडियो बनाने की प्रेड़ना देता है तो लाइक अवर्शे कीजेगा और यदि चैनल में नए है सबस्क्राइब नहीं किये है तो तुरंट सबस्क्राइब कर लिजेगा और बेल लाइकन दबा लिजेगा तो अचले अब बात करते हैं कि इस पर हमें कारे की इस प्रकार से करना है तो सबसे पहले जो है आपको इस वेब साइट पर पहुँचना होगा इसके लिए अपने मोबाइल पर या कंप्रेटर में गूगल को ओपन कीजेगा उसके पर चाथ यहां पर प्यम स्रीक का जो आफिसल वेब इडरेस है उसे टाइप कीजेगा इसके लिंक को जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिशन पर भी दे दूँगा जिसे आप क्लिक करके सीधे यहां पर पहुँच जाएंगे यहां पहुचने के पश्चाथ आपके मोबाइल पर इस प्रकार से व्यू आएंगे यहाँ पर देख सकते हैं, मेन्यू बार है, इसको जैसे टेच करते हैं तो यहाँ पर होम, अबाउट अस और कांटेक्ट अस लिखा हुआ है यदि आपको इस website के बारे में जन करें चाहिए तो आप about us को click करके जन करें प्राक्त कर सकते हैं login करने के लिए क्या कीजेगा आप इसे जब नीचे scroll करेंगे तो यहाँ पर login लिखा हुआ है इसके ठीक नीचे नीले रंग में दो अलग अलग बॉक्ष है जिसमें जो नीचे अलग बॉक्ष है उसमें लिखा हुआ है login for school user इसी को आपको क्लिक करने है जब आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से पेज सामने आएगा जिसमें इसकूल login लिखा हुआ है यहाँ पर यूडाइस कोड है यहाँ पर mobile number आप हम तो आपको बता दें यहाँ पर सबसे पहले आप अपने इसकूल के यूडाइस कोड को फिल अप करेंगे उसके परस्चाथ यहाँ पर उसी mobile number को फिल अप करना है जो आपने यूडाइस डाटा प्लस भरते समय फिल अप किया था तो चले मैं यहाँ पर mobile number फिल अप कर देता हूँ जहाँ पर यह आपके इसकूल का डैस बोड है इसमें आपके इसकूल की समाने जानकरी दिखाई जाएगी अब उसके परस्चत काफी महत्तपूर है यहाँ पर औरेंज कलर की पट्टी जिसके अंदर देख सकते हैं तीन अलग अलग जानकरी है जब पहला जानकरी है वो है ग्राम पंचायत इस्तर पर एक लेटर जो है आपको बनवाना है और उस लेटर को जो है इसी वेपसाइट पर अप्लोड कर रहा है तो वो लेटर कौन सा होगा इसका फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है इसे क्लिक करके आप वो लेटर डाउनलोड कर सकते हैं फिर प्रिंट आउट करा लिजेगा फिर ग्राम पंचायत से उसको भरवाईएगा इसी के साथ प्रधान पठा की स्तर पर भी प्रिंस्पल की स्तर पर भी एक लेटर बनमाना है उसका फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है अब प्यम स्री के लिए कौन कौन सी जनकारी इसको द्वारा चाही गई है इसकी जनकारी फिलप करने के लिए एक सेंपल फॉर्म दिय जीजे उसके बाद आप वन सिटिंग में जो है आउनलाइन डाटा को अपलोड कर सकते हैं ठीक है अब उसके परशाद आगे बढ़ते हैं जब यह पूरे काम कर लेंगे उसके फिर स्ट लॉग इन कर लेना लॉग इन करने के परशाद इस पेज पर आदा यहां पहुंचने के परशाद देख सकते हैं इसकुल समरी दिया गया है तो इसमें जो है सेक्शन वाइस अलग-अलग जनकरी फिल अप करना है जैसे कि देख सकते हैं यहां पर मेरा कंप्लेटर दिखाई दे रहे है पहला जो सेक्शन है सेक्शन ए वो कंप्लेटर है अर्थाक मैंने इसको फिल कर दिया है जिस डेट को फिल अप किया है वो यहां पर सो भी हो रहा है बांकी जो जनकारी है not started दिखाई दे रहे हैं जब आप पहले पर on करेंगे तो यहां पर हर चीज जो है not started रहेगा आप क्या कीजेगा इसके नीचे जाएंगे तो यहां पर प्रोसीट का option है इसे आप क् चुकि मैंने section एको बस फिल अप किया है इसलिए इसमें right टिक है बांकी में देख सकते क्रॉस है अब उसके प्रश्चाथ क्या कीजेगा यहां सबसे पहले स्लेट करने के प्रश्चाथ यहां पर जानकारी चाही गई है जो जो प्रश्चन है उसको पढ़िएगा और आपक प्रश्चारी को section 1 कभल लिंगे उसके प्रश्चा नीचे में देखेंगे save का option है जब आप इसको save कल लिंगे उसके प्रश्चा section B पर जाएगे तो वहां पर भी इसी प्रकार की कुछ जनकारी पूछा गया है उसमें भी आप yes या no में जनकारी को फिल अप कीजेगा इस प स्वा सुरक्षित हो जाएगा यदि आप save को क्लिक ने करेंगे तो आपका मेहनत वेर्थ चले जाएगा तो आप जो है save को फिल अप कर लेंगे आप देखेंगे हर section के जो left side में एक हरी पट्टी है उसमें right का जो है निसान आ गया है इसका मतलब आपने इसको फिल अप कर द जैसे आप preview को क्लिक करेंगे आपने अपने इसकोल की जो भी जानकारी इस पोर्टर पर upload किये हैं उसका पूरा डिटेल यहाँ पर सामने आ जाएगा इसके साथी साथ सेक्षन के अनुसार से आपके इसकोल का कितना नंबर बंद रहा है वो भी यहाँ पर total दिखाई देगा आटोमेटिक जैसे कि देख सकते हैं पहला जो सेक्षन था उसमें टोटल पंदरा प्रशन थे तो पंदरा प्रशन में से हमने सभी का जानकारी फिलब किया और उसके प्रश्याद 27 में से 18 नंबर हमारी स्कूल को प्राप्ट हुआ है इसी प्रकार प्रत्रेक सेक्षन का दि से 107 प्राप्त हुआ है इसका मतलब 75.31 प्रतिशत प्राप्त हुआ है इस प्रकार से यहां तक जानकारी फिलब करने के पश्चात आपको अब कुछ फोटो जो है इस पोटर पर अप्लोड करना है कौन-कौन सा फोटो अप्लोड करना है ध्यान से देखिए यहां पर देख सत्य फ्रंट इमेज, फ्रंट इमेज का अर्थ यह है कि सामने एक फोटो, तो आपके इसकुल का जो फ्रंट व्यू है, उसका एक फोटो खीच लिजेगा, और उसमें अपलोड कीजेगा, ध्यार रखेंगे कि जो फोटो का साइज है, वो 200 कबी से जादा नहों, तो फोटो के साइज को हम कम कैसे करेंगे, इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो काफी पहले बनाया है, उसका आप देख लिजेगा, वो आपके लिए हेल्प फूल रहेगा, इसी प्रकार से जो भी फोटो यहाँ पर पीछे का खीचेंगे, उसकी जो अधिक्तम साइज है, वो 200 कबी ह अब इसी किसां साथ आपने पंचायत इस्तर पर जो लेटर तयार करवाया, उसका भी फोटो खीच करके यहाँ पर अपलोड करना है, उसके प्रश्चाद देख सकते हैं, यहाँ पर प्रिंस्पल का जो लेटर है, उसको फिलब करना है, तो इसमें संस्था के प्रशारे के द्वारा ही बनाया गया फोट लेटर को इसमें अपलोड करने हैं देखें यहाँ पर जब आप फोटो को अपलोड कर लेंगे उसके प्रश्चात अगला जो टैब है उसको ध्यान से दिखते हैं यहाँ पर इसकुल डिकलिरसन है चुकि मैंने यहाँ पर फोटो अपलोड नही आपको क्या करना है यहाँ पर एक प्रश्चन पूछा गया है कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि आपके इसकुल को PM3 इसकुल के लिए चुना जाना चाहिए तो इसका जो सटिक कारण है आप 100 से 200 शब्दों में टाइप करके जो है यहाँ पर पेश्ट कर दिजएगा या फि लता पुर्वक्से लेगा उसके परश्चात नीमन संदेज दिखाइए देंगे इस परकार से एक संदेज आएगा देख सकते हैं यह सब ठीक है उसके परश्चात अब आता है फाइनल सब्मेट करने की ने की प्रक्रिया क्या होगी जब आप पूरी रणकरी को फिलप कर द तो इसमें OTP के लिए पूछेगा, OTP डालने के लिए यूजर के रेजिटर मोबाइल नमबर पर एक मैसेज आएगा, ठीक है मैसेज आजाएगा, उसके पश्चाज जैसे आप OTP को दर्ज करेंगे, फाइनल सब्मिसन हो जाएगा, यहाँ पर एक बात लिखी गई है कि यह एक चेतावनी देगा, कि एक बार जमा किये गए फॉर्म को बदला नहीं जा सकता है, और यह फ्रीज हो जाएगा, उप्योग करताओं को अंतिम सब्मिसन से पहले, सभी डेटा की जाच करने, और पीड करके जरूर बताईएगा, और अधिक से अधिक शेयर कीजेगा, नमस्कार.